Hello everyone, welcome back to my channel. Hope करती हूँ आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूँ, बढ़िया हूँ, स्वस्थ हूँ। तो मेरा नाम है अंजलि और मेरे चैनल का नाम है Kutchi Girl Anjali. आप सबका फिर से एक बार welcome करती हूँ। तो सुबह का टाइम है, सुबह मैं पाँच बजे ही उठ गई थी, लेकिन सुबह से मैंने व्लॉग स्टार्ट नहीं किया था। दिया बाती किया, फिर नाश्ता बनाया, चाय नाश्ता किया, गर्म पानी पिया। तो इतना सब कर लेने के बाद जो मैंने व्लॉग स्टार्ट किया है, यहाँ पर आ गई हूँ मेरे बेटे के रूम में। तो वीर की रूम की ये बेडशीट है, इसको अच्छे से ठीक किया, सेट किया, बेड को अच्छे से बना दिया। इसके बाद वॉशरूम के पास जो ये बेड है, इसको आज वॉश करनी है, बहुत ही गंदी हो गई है। तो जब तक मैं घर के अंदर काम करूँगी तब तक इसको भिगो कर रख देती हूँ ताकि मैल जल्दी से निकल जाए। और ये जेली है जो मैंने लोकल मार्केट से ही खरीदी है। जब भी मैं इसके अंदर कुछ भिगो कर रखती हूँ और दिखाती हूँ तो मुझे कमेंट आती है कि कहाँ से लिए, तो मैंने ये लोकल मार्केट से ही खरीदी है। तो घर के अंदर जो काम करना है तब तक इसको मैं भिगो कर रखूँगी तो अच्छी तरीके से जो मैल है वो निकल जाता है। इसके बाद घर के अंदर जो काम है वो करूँगी, तो दोनों काम साथ साथ हो जाते हैं। इसीलिए मैं multitasking की काम करती हूँ ताकि फटाफट से हो जाए। और यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, इस तरीके से कुछ जेली आती है और ये मैंने कुछ डेढ़ सौ या दो सौ रुपये की खरीदी थी, अब मुझे याद भी नहीं है। इसके बाद आ गई हूँ घर के अंदर। यहाँ पर जो फ्रिज है आप देख सकते हैं हालत कैसी हो गई है। तो इसको मैं अच्छे से यहाँ पर ठीक करूँगी, थोड़ा बहुत आगे की तरफ पूरा तो डीप क्लीन नहीं करने वाली हूँ, लेकिन जो सारी चीज़ें हैं वो मैं निकाल रही हूँ। अगर जो मैं पूरा डीप क्लीन करती हूँ तो अंदर के जो सारे पार्ट्स है वो भी मैं बाहर निकालती हूँ। तो आज मैं ऐसे ही इसके अंदर ही पूरा क्लीन कर दूँगी, साफ़ कर दूँगी। तो थोड़े थोड़े टाइम पर ऐसे मैं पूरा फ्रिज है क्लीन कर ही देती हूँ। जब भी मैं पूरा डीप क्लीन करती हूँ तो जो सारे पार्ट्स है, कांच वगैरह वो सारे बाहर निकालती हूँ, अच्छे से वॉश कर देती हूँ। आज इतना ज़्यादा गंदा नहीं था तो फिर मैंने ऐसे ही पूरा जो पोंछ दिया है, क्लीन कर दिया है। और सर्दी की वजह से थोड़ी मेरी आवाज़ भी ऐसी आ रही है तो सॉरी इसके लिए मैं हर बार वीडियो में बोलती हूँ, बट क्या करें, इसको छोड़ते हैं। जो आगे के यहाँ पर पूरा क्लीन करना है वो मैं कर रही हूँ। जो फ्रूट्स वगैरह इसको मैं नीचे की तरफ रख रही हूँ। तो पूरा अच्छे से फ्रिज को मैंने साफ़ कर दिया है, क्लीन कर दिया। ऐसे ही जो टाइम टू टाइम अगर हम थोड़ा सा भी वक्त देते हैं तो चीज़ें बिल्कुल भी ख़राब भी नहीं होती और हम पर काम का ज़्यादा बर्डन है वो भी नहीं होता है। तो यहाँ पर जो सारे ऑर्गेनाइज़र इसके अंदर सब्जी कट कर कर मैं रखती हूँ, तो इसी को मैं रख रही थी। तो बहुत सारा जो हमारा टाइम सेव होता है किचन का, कुछ और काम करना होता है तो हम कर सकते हैं। जब भी मुझे समय मिलता है तो मैं बैठकर जो सब्जियाँ कट कर कर ऐसे ही स्टोर करती हूँ। और इसके अंदर धनिया और मेथी है, इसको भी मैंने कट कर कर रखा था, लेकिन अच्छे से यहाँ पर आ नहीं रहा था, तो फिर मैंने नीचे की तरफ जो है रख दिया ताकि मैं अच्छे से इसको निकाल सकूँ और रख सकूँ। तो इसको मैंने इस तरीके से कुछ ऑर्गेनाइज़र कर कर रखा ही और ये सारे जो मैंने मीशो में से ही खरीदे हैं। और टमाटर भी बहुत सारे हो गए तो थोड़ा इसके अंदर रखा है, बाकी अंदर की तरफ भी बहुत सारे टमाटर पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो इसकी मैं सब्जी बनाने वाली हूँ, आज बनाऊँ या कल वो मैं देखती हूँ। और फ्रूट मैंने यहाँ पर रख दिया, कुछ इस तरीके से सारा फ्रिज है इसको मैंने अरेंज कर दिया है। अब बाहर की तरफ भी पूरा अच्छे से मैं उसको पोंछ दूँगी। जब भी मैं ऐसे क्लीन करती हूँ तो बाहर से भी पूरा अच्छे से क्लीन कर देती हूँ। तो बस ऐसे ही थोड़े थोड़े समय पर अगर हम घर की और किचन की क्लीनिंग करते रहते तो ज़्यादा मेसी बिल्कुल भी नहीं होता है। अगर टाइम टू टाइम हम थोड़ा सा भी वक्त देते हैं, समय देते हैं तो फिर ज़्यादा काम बढ़ता भी नहीं, अच्छे से घर को हम अरेंज भी कर सकते, बिल्कुल भी मेसी नहीं होता है। तो ऐसे छोटी छोटी हैबिट से ही जो हम हमारे घर को साफ़ सुथरा रख सकते, बस थोड़ा सा जो हमारी लाइफ में थोड़ा चेंज लाना है, ऐसे ही हम घर के काम को सारा अरेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जो सारे नैपकिन है वो मैंने रखे हुए, तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने रखा हुआ जो ऑर्गेनाइज़र जो पहले मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, इसके अंदर मैंने सारी चीज़ें हैं वो रखी हुई है छोटी मोटी। तो कल रात को मैंने मेहंदी भिगोई थी, आज मुझे बालों में डालनी है। मैंने परसों के वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मैं मेहंदी कैसे भिगो कर रखती हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो देखना है तो मैंने परसों ही डाला था, अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप देख सकते हैं। बालों में मेहंदी डालूँ उससे पहले आधी खाने की तैयारी है वो मैं कर लूँगी, ताकि फिर बालों में थोड़ी देर में मेहंदी भी रख दूँगी और जो आगे का काम है वो मैं करूँगी। तो यहाँ पर सबसे पहले जो आलू है जो मुझे बॉईल करने हैं तो वो मैं यहाँ पर चढ़ा कर जा रही हूँ, ताकि मेहंदी भी डाल लूँ। तब तक यहाँ पर आलू है वो भी बॉईल होते रहेंगे। तो बस ऐसे ही multitasking में काम करती हूँ। और यहाँ पर जो आटा है वो भी मैं गूँथ कर साइड में रख दूँगी। तो इसी तरीके से जो हम डीवाइड कर देते हैं काम को तो फटाफट से अरेंज हो जाता है। अभी मुझे बालों में मेहंदी डालनी है, आगे का काम भी करना है, लेकिन जो इतना जो खाने की प्रोसेस है वो मैं कर कर रख देती हूँ। तो काम करने के बाद फिर हमें आलस भी नहीं आती। अगर कुछ भी नहीं किया होता है तो फिर थोड़ी सी आलस आ ही जाती है। तो मैं इसी तरीके से काम करती रहती हूँ, साथ साथ खाने की तैयारी वो भी करती रहती हूँ और घर का काम है वो भी करती हूँ। तो इस तरीके से जो manage करती हूँ तो फटाफट से काम हो भी जाता है, खाने की तैयारी भी हो जाती है और घर का पूरा काम है वो भी अच्छे से अरेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पर आटा भी मैंने गूँथ लिया, आलू बॉईल होने के लिए रख दिए। इसके बाद आ चुकी हूँ रूम में, बस जो मेहंदी है वो लगा रही हूँ बालों में। तो ज़्यादा तो मुझे नहीं लगानी थी क्योंकि बहुत ही सर्दियाँ चल रही और वैसे भी मुझे जुकाम की एलर्जी है तो मैं ज़्यादा नहीं लगाऊंगी। लेकिन आगे की तरफ जो मेरे वाइट बाल है वहाँ पर भी मैंने लगाया है। और यहाँ पर जो ये पॉलीथीन कैप है वो मैं इसी तरीके से इसको कवर कर देती हूँ ताकि जो बालों में मेहंदी सूखे नहीं। अगर जो सूख जाती है तो फिर बाल जो ड्राई हो जाते हैं। तो ज़्यादातर लोगों को ऐसा ही लगता है कि बालों में जो मेहंदी डालते हैं तो ड्राई बाल हो जाते हैं, तो लेकिन बिल्कुल भी नहीं होता। अगर आपके बालों में जो मेहंदी सूख जाती है तो ही ड्राई होते, इसीलिए मैं पूरा कवर कर लेती हूँ ताकि मेहंदी बालों के अंदर सूखे नहीं।
तो यहाँ पर जो आंगन के अंदर बैठकर पानी है वो मैंने भर लिया है, जो मेट मैंने भिगो कर रखी थी। तो बैठकर इसको मैं अच्छे से वॉश कर दूंगी और धूप में सुखा दूंगी ताकि अच्छी तरीके से सूख जाए। तो अंदर खाने की तैयारी आती वो भी कर ली है, बालों में मेहंदी भी लगा ली है। तो बस ऐसे ही थोड़ा जो multitasking काम करते हैं तो फटाफट से हो जाता है, पता भी नहीं चलता है कि कब काम हो गया। तो बस ऐसे ही मैं घर के कामों को डीवाइड कर देती हूँ और फटाफट से एक के बाद एक काम अरेंज करती हूँ तो फटाफट से हो जाता। तो बाहर आंगन की जो मेट है वो भी मैंने ले ली है कि हाथ के हाथ वॉश कर ही देती हूँ। ऐसे भी थोड़ा जो साबुन वाला पानी बचा ही था तो मैंने सोचा इसको भी हाथ के हाथ वॉश कर देती हूँ। तो ये वाली मेट ज़्यादा गंदी नहीं थी, लेकिन फिर भी पानी बचा था तो मैंने सोचा कि हाथ के हाथ इसको भी वॉश कर देती हूँ, क्योंकि ये मेट बाहर की तरफ रहती है तो धूल मिट्टी ज़्यादा उठती है, तो इसको मैं हफ्ते में तीन बार वॉश कर ही देती हूँ। तो आज ये वाले मेट धो रही थी तो इसको भी हाथ के हाथ वॉश कर ही दिया। तो सारी मेट है मैंने अच्छे से वॉश कर दी। इसके बाद यहाँ पर जो अच्छी खासी धूप आ रही तो वहाँ पर मैं सुखा दूंगी। तो आज पूरा आंगन की अच्छे से मुझे क्लीनिंग करनी है, इसीलिए यहाँ पर बैठकर मैंने मेट को धोया है, वरना यहाँ पर मैं नहीं बैठती हूँ। तो क्योंकि वाइट कलर की यहाँ पर टाइल्स है तो पूरी ख़राब हो जाती है, बाहर की तरफ बहुत ही मिट्टी ज़्यादा उठती है, इसीलिए टाइम टू टाइम यहाँ पर भी साफ़ करना पड़ता है। तो ये उस यहाँ पर जो पाउडर है वो मैंने डाल दिया है। यहाँ पर अच्छे से मैं पूरा क्लीन कर दूंगी, लेकिन इससे पहले जो तुलसी मैया का पौधा है, बाहर का जो गमला है, इसको मैं अच्छे से पूरा क्लीन कर दूंगी, साफ़ कर दूंगी। तो अच्छे से मैंने पानी से साफ़ कर दिया है, क्योंकि जो वाइट कलर का है इसके ऊपर मिट्टी बहुत ही ज़्यादा दिखाई देती है। तो सारे गमले इसको मैं टाइम टू टाइम अच्छे से पूरा क्लीन कर देती हूँ। तो यहाँ पर आंगन में मैंने डिटर्जेंट पाउडर है वो डाल दिया, अच्छे से पूरा उसको मैं रगड़ कर साफ़ कर दूंगी। नीचे की जो टाइल्स वाइट कलर की है तो फिर बहुत ही ख़राब सी लगती है। अगर गाड़ी अंदर रखते बाहर पानी होता है तो फिर पूरी मिट्टी मिट्टी घर के अंदर आती। इसको टाइम टू टाइम क्लीन नहीं करती हूँ तो बहुत ही ख़राब सा लगता है आंगन। तो हफ्ते में एक बार अच्छे से मैं यहाँ पर डिटर्जेंट पाउडर या फिर लिक्विड डालकर पूरा घिस लेती हूँ ताकि अच्छे से चमक जाए। तो सारा काम बाहर का हो चुका है। इसके बाद जो बालों में मैंने मेहंदी डाली थी तो बालों को भी मैंने वॉश कर दिया है। तो आज मैंने बाल गर्म पानी से नहीं धोए क्योंकि बालों में मेहंदी डाली थी, इसीलिए मैंने गर्म पानी से वॉश नहीं किया है। तो यहीं पर मैंने बालों को वॉश किया है बैठकर। तो बस मशीन मुझे सामने की तरफ दिख गया, तो यहाँ पर मैंने अच्छे से पूरा जो वॉशिंग मशीन है इसको मैंने क्लीन कर दिया, क्योंकि मेरा मशीन बाहर की तरफ है तो मिट्टी ज़्यादा उठती है, तो मैं दो दिन में एक बार अच्छे से साफ़ कर ही देती हूँ। और आज मुझे वॉशिंग मशीन का जो टब है इसको मुझे पूरा डीप क्लीन करना है, तो इसीलिए मैं इसको आज क्लीन कर रही हूँ। तो ये वाला जो पाउडर है वो मैंने डाल दिया है। यहाँ पर मैं पूरा उसको सेट कर दूंगी। आप देख सकते हैं टब क्लीन लिखा हुआ है, इसको मैंने सेट कर दिया है। बस यहाँ से मशीन में चालू कर दूंगी तो अपने आप ये पूरा अच्छे से साफ हो जाएगा।
तो महीने में एक बार अच्छे से मैं पूरा टब है इसको क्लीन कर ही देती हूँ। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी ऐसे आएगा और टब जो क्लीन होता है वो प्रोसेस चालू हो जाएगा। तो बस इसको इसका काम करने देते हैं, तब तक हम चलते हैं थोड़ा धूप में, क्योंकि मैंने अभी बाल वॉश किए तो बस ऐसे ही थोड़ा सा धूप सेक लूँगी। तो मैं अभी ड्रायर नहीं करूँगी बालों में, फिर मेरे बाल बहुत ही जड़ते हैं, इसीलिए मैं धूप में खड़ी रह जाती हूँ ताकि जल्दी से जो बाल है सूख जाए। तो ज़्यादा देर तो मैं खड़ी नहीं रहूँगी, क्योंकि अभी जो खाने की तैयारी भी करनी आती तो हो चुकी है, लेकिन फिर भी किचन में भी काम है। तो ऐसे ही थोड़ी देर के लिए यहाँ पर धूप सेक लेती, इसके बाद चलते हैं किचन में। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा रही थी किस तरीके से जो पूरा टब है वो क्लीन हो रहा है। तो जो भी अंदर की तरफ कचरा या कुछ भी होता है तो अच्छे से ये पूरा टब है वो साफ हो जाता है। तो इसको साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इस तरीके से टाइम टू टाइम इसको क्लीन करते रहेंगे तो आपके कपड़े हैं बहुत अच्छी तरीके से साफ़ होते हैं। तो मैं महीने में एक बार अच्छे से पूरा टब है इसको क्लीन कर ही देती हूँ। तो बस टब क्लीन हो रहा है तब तक आ गई हूँ किचन में। यहाँ पर जो मैंने आलू उबालने के लिए रखे थे वो भी उबल चुके हैं। तो आलू को मैं छील लूँगी। आज बनाने आलू के पराठे मेरे बेटे को बहुत ही पसंद है। आप लोगों को मेरे व्लॉग में ज़्यादा दिखाई देने को मिलेंगे क्योंकि मेरे बेटे को बहुत ही पसंद है। तो वो ज़्यादातर मुझे बोलता है कि मम्मा आलू के पराठे बनाओ। वैसे मुझे इतने पसंद नहीं है लेकिन इसको बहुत पसंद है तो मैं बना देती हूँ। तो यहाँ पर जो आलू है वो भी मैंने छील लिए, इसके अंदर मैंने डाला है हरा धनिया, हरी मिर्च और स्वाद के अनुसार नमक डाला है, धनिया का पाउडर, हल्दी का पाउडर डाला है, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाला है। अच्छे से सारे मसाले को मिक्स कर कर ऐसे हाथ से मसल दूंगी। तो मैं इसी तरीके से बनाती हूँ। थोड़ा सा इसका मैं तड़का भी देती हूँ ताकि आलू के पराठे ऐसा करते हैं तो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो यहाँ पर तेल भी गर्म होने के लिए रखा है, इसके अंदर मैंने और कुछ भी नहीं डाला, बस तेल गर्म होते ही जो मैंने आलू मैश कर कर रखे थे और जो सारे मसाले मैंने इसके अंदर डाले, बस ऐसे ही जो सारे इसके अंदर डाल देती हूँ। अच्छी तरीके से पूरा उसको मिक्स कर लेती हूँ। तो मैंने अलग डिश में अंदर निकाल लिया है और अच्छी तरीके से पूरा ठंडा कर दूंगी। इसके बाद जो आलू के पराठे हैं वो मैं बनाऊंगी तो खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं। मसाला इतना टेस्टी बना है, अगर आप ऐसे खाते हैं तो भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हमारे घर में आलू के पराठे इस तरीके से कुछ बनते हैं। दो रोटियां मैं बेल लेती हूँ, एक रोटी को ये सारा मसाला है वो लगा देती हूँ। इसके बाद दूसरी रोटी है ढक देती हूँ, हल्का सा बेल लेती हूँ। इसके बाद गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक इसको सेकते हैं। तो हमारे घर में इस तरीके से ही बनता है। मेरे बेटे को ऐसे ही पसंद है, मुझे पता है वैसे ऐसे पराठे नहीं बनते, लेकिन जो गुजराती लोग हैं ज़्यादा ऐसे ही बनाते हैं। तो हमारे पहले से habitat है तो हम इसी तरीके से बनाते हैं। वैसे भी जिस तरीके से हमारे घर में लोगों को पसंद होता है उसी तरीके से खाना बनाना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने कुछ आलू के पराठे बनाए, हल्का ब्राउन होने तक उसको मैं सेक लूँगी। तो आपको दिखाई दे रहा हो कितना टेस्टी बना है आलू के पराठे। तो आज मैंने चीज़ नहीं डाला है, वरना मेरे बेटे को चीज़ वाले बहुत ही पसंद। तो आज हम लोग आलू के पराठे के साथ खाने वाले हैं रायता। यहाँ पर जो मूंग है उबाल कर मैंने फ्रिज में स्टोर कर कर रखा था।
इसके अंदर मैंने डाला है बारीक कट कर कर ऑनियन डाली है, थोड़ा सा यहाँ पर दही डाल दिया है, स्वाद के अनुसार नमक डाला है, लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, तो सारी चीज़ें डालकर अच्छी तरीके से पूरा मैंने मिक्स कर दिया है। तो हमारा रायता बनकर भी तैयार है। मेरे बेटे को दे देती हूँ और गर्मा गर्म पराठे उसको उतार कर दूंगी, वो खाना खा रहा है। तो पूरा टब अच्छे से क्लीन हो चुका, बस यहाँ पर मैं चेक कर रही थी तो आप देख सकते हैं कितना अच्छे से पूरा टब है वो क्लीन हो गया। इसीलिए भी क्लीन करती हूँ ताकि कपड़े अच्छी तरीके से पूरे जो साफ धुले। तो इसको टाइम टू टाइम अगर हम क्लीन करते हैं तो हमारे कपड़े बहुत ही अच्छी तरीके से साफ सुथरे धुलते हैं।
तो अभी शाम के बज चुके हैं पाँच। थोड़ी देर के लिए जाऊंगी मेरी देवरानी के पास, बस ऐसे ही गप्पे लड़ाएंगे, उसके बाद आ जाऊंगी। जब तो रात हो चुकी है, अभी आ चुकी हूँ किचन में। यहाँ पर आज बनानी है कड़ी पालक की। तो यहाँ पर बेसन निकाल लिया है, ये है पालक जो मैंने कट कर कर रखा था। जब भी टाइम मिलता है तो मैं कट कर कर सब्जी ऐसे स्टोर कर लेती हूँ। तो ये पालक है और यहाँ पर करी पत्ता है। तो आज जो पालक की कड़ी बनाने वाली हूँ, तो बस बनाना स्टार्ट करते हैं। और बाहर पटाखे फोड़ रहे हैं बच्चे।
तो आज बच्चे को पता नहीं क्या हुआ है कि बाहर की तरफ आज पटाखे फोड़ रहे हैं, लेकिन कोई नहीं, चलो हम हमारे खाने की तैयारी वो करते हैं। तो यहाँ पर छाछ है वो मैं निकाल रही हूँ। थोड़ी सी खट्टी मीठी छाछ होती है तो कढ़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। यहाँ पर जो बेसन है वो मैंने थोड़ा सा डाल दिया, अच्छे से उसको पूरा मिक्स कर लूँगी। इसको मैंने साइड में रखा हुआ है। तो एक साइड खिचड़ी भी मैंने चढ़ा दी है, तब तक साइड में रोटियां बना दूंगी। इसके बाद जो पालक की कढ़ी है वो बनाऊंगी। तो खाने में बहुत बहुत ही टेस्टी लगती है ये वाली पालक की कढ़ी। अगर आप लोगों ने ट्राई नहीं किया तो ज़रूर ट्राई करना। तो रोटियां भी मैंने बना दी है। तब तक यहाँ पर थोड़ा सा मैं किचन इसको समेट लेती हूँ। बहुत ही मेसी मेसी किचन होता है तो मुझसे बिल्कुल भी काम नहीं होता है। तो थोड़ा सा यहाँ पर किचन है इसको भी मैंने साफ कर दिया है। तो बस अब पालक की कढ़ी है वो बनाते हैं। तो तेल गरम हो गया, इसके अंदर मैंने डाला है राई, जीरा, थोड़ी सी हींग डाली है, ये करी पत्ते हैं वो डाल दिया है। और यहाँ पर जो ग्रीन हरी वाली मेथी आती है वो थोड़ी सी मैंने डाली, अच्छे से पूरा उसको मिक्स करूंगी। इसके बाद ये पर थोड़ा सा हल्दी का पाउडर है वो डाल दिया है। और उसके बाद जो हमने कट कर कर पालक रखी हुई है वो ऐड कर देंगे। अच्छे से इसको सोते कर देंगे। थोड़ी देर में इसको ढक के पकाऊंगी ताकि जो पालक है अच्छे से बैठ जाए। और यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक है वो भी मैं डाल दूंगी। तो पालक को ढककर हम पका लेंगे, इसको ज़्यादा वक्त नहीं लगता है पालक को। बस बीच में थोड़ा सा मैं इसको ऐसे मिक्स करती रहूँगी ताकि नीचे की तरफ पालक बैठ न जाए। तो अच्छी तरीके से पालक है हमारी पक चुकी है। तो बस इसके अंदर जो ड्राई मसाले है वो मैं करूँगी। थोड़ा सा यहाँ पर धनिया का पाउडर है वो डाला है, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाला है। अच्छी तरीके से उसको मिक्स करेंगे। इसके बाद जो कढ़ी का घोल बनाकर हमने रखा है इसको हम डाल देंगे।
बस अच्छी तरीके इसको पका लेंगे। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर जो गुड़ है वो डाला था, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। तो बस हमारी ये टेस्टी वाली जो पालक की कड़ी है वो बनकर तैयार है। साथ हम खाएंगे खिचड़ी, रोटी।
तो आज के वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर पहली बार आए तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर कर जाए। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई उम्मीद के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।